एक ऐसा चोर जो दरवाजा तोड़कर घुसता है, वो भी चोरी के मकसद से, लेकिन चोरी तो नहीं किया पर कुछ और ही मामला सामने आया। ये चोर बाथ टब में पहले नहाता है, कॉफी बनाकर पीता है और सोता भी है, फिर उसी घर से चलते बनता है। इस चोर की कहानी थोड़ी दिलचस्प है और हैरान कर देने वाली है। ये चोर कहाँ का है और पूरा मामला क्या है वो आपको इस वीडियो में बताते हैं, तो वीडियो को अंत तक जरूर देखें। अब नमस्कार, आप देख रहे हैं जनता जंक्शन और मैं हूं आपके साथ श्वेता मिश्रा। अक्सर हम चोरी के कई किस्से सुनते और देखते हैं जिसमें बदमाश शातिर तरीकों से घर में घुसते हैं और हाथ साफ कर चलते बनते हैं। यहाँ तक कि चोर अपने समय को गंवाए बिना अपने कामों को जल्दी से करना चाहते हैं ताकि उन्हें कोई पकड़ न ले, वो किसी के नज़रों में ना आ जाए। वो दूसरों के घरों को भी अपना समझकर बैठ जाते हैं और बड़े ही आराम से वहां बैठकर सोकर खाकर अपना समय बिताते हैं। एक ऐसा ही अजीबोगरीब मामला खूब छाया हुआ है और उस पर खूब चर्चा भी हो रही है, जिसके बारे में जानकर आप भी दंग रह जाएंगे। दरअसल ये मामला अमेरिका के फ्लोरिडा का है, जहां चोर आया था तो चोरी करने के लिए, पर कुछ और ही करके चला गया। यह अनोखी चोरी का मामला फ्लोरिडा के एस्कॉम्बिया काउंटी का है, जहां एक 29 वर्षीय चोर की कहानी खूब चर्चा का विषय बनी हुई है। इस चोर की कहानी काफी दिलचस्प है क्योंकि ये चोरी के मकसद से गया था और सो पीकर आराम करके आया। सूने घर को पाने के बाद चोर बड़े ही आराम से बाथ टब में नहाता है, नहाने के बाद सोता भी है, आराम भी करता है, आराम करने के बाद कॉफी बनाकर पीता भी है। सूने घर का पूरा मौज उठाने के बाद वहां से निकल जाता है। इस अनोखे चोर की कहानी सबको दिलचस्प लग रही है और पूरी दुनिया में सुर्खियां बटोर रही है, जिसका वीडियो सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर भी काफी तेजी से वायरल हो रहा है, लोगों में सुर्खियां बटोर रहा है। यहाँ तक कि वहाँ के लोकल पुलिस ने भी इसका वीडियो अपने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर डाला है, जिसे लोग काफी शेयर कर रहे हैं। वहाँ के पुलिस ने बताया कि इस चोर वाले युवक का नाम जैचरी है। जैचरी ने एक सूने मकान के मुख्य दरवाजे के शीशे को तोड़ा, फिर उससे ही अंदर गया। इसके बाद उसने जो कुछ भी वहां किया वो हैरत अंगेज कर देने वाला है। चोर ने न केवल वहां पर बाथ टब में नहाने का फायदा उठाया, बल्कि बेडरूम में साफ सुथरा बिस्तर देखकर अपनी थकान मिटाने के लिए भी एक झपकी ले ली। नींद लेने के बाद उसने एक कप कॉफी बनाकर पिया, तब जाकर घर से बाहर निकला। आपको बताते चले कि ये चोर चोरी करने के लिए बस से आया था। इस बात का खुलासा तब हुआ जब उसकी बस का टिकट उस घर में ही पाया गया। दरअसल उस युवक ने बस के टिकट को वहीं पर कूड़ादान में डाल दिया। हालांकि जब तक पुलिस उसके पास पहुंचती तब तक वो वहां से निकल चुका था। लेकिन उसी दिन कुछ और भी हादसा हुआ। दरअसल एक और घर में चोरी हुई, जिससे पुलिस को पता चल गई कि ये चोरी जैचरी ने ही किया है, जिसके बाद अमेरिका पुलिस ने उसे खोजबीन करने के बाद उसे पकड़ लिया।
जयश्री के ऊपर चोरी और प्रॉपर्टी को नुकसान करने का आरोप लगा है। ये चोर के चोरी करने के स्टाइल को लोग खूब पसंद कर रहे हैं। सोशल मीडिया पर भी काफ़ी तेज़ी से इसका वीडियो वायरल हो रहा है, जिस वीडियो में वो चोरी करने तो आता है पर बाथ टब में पहले नहाता है, कॉफ़ी बनाकर पीता है और सोता भी है, फिर उस घर से चलता बनता है। इस चोर की कहानी थोड़ी अजीबो-गरीब है और हैरान कर देने वाली है। आपका क्या कहना है इस चोर की चोरी के स्टाइल को लेकर कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। ऐसे ही खबर के लिए बने रहे हमारे साथ और देखते रहिए जनता जंक्शन। वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें। अगर आप ये वीडियो हमारे Facebook पेज पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को फॉलो कर लें। अगर आप यही वीडियो हमारे YouTube चैनल पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद।